आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ चिचड़े की एक नए तरीके की सब्ज़ी। इतनी ये टेस्टी लगती है खाने में और समय बनाने में बहुत ही कम लगने वाला है। जिन्हें चिचिड़ा नहीं पसंद है वो भी मांग मांग के खाएँगे और दो रोटी की जगह आप चार रोटी खा जाएँगे, इतना टेस्टी लगेगा खाने में। तो इसके लिए बस आप ले लेना चिचड़ा। पहले आप इसे पानी में धो लेना और जो आगे पीछे है इसे कट करना और फिर इसका जो ऊपर हल्का हल्का सा छिलका होता है इसे हमें निकाल लेना है। तो चाकू से हल्के हाथों से क्रश करते हुए निकालिएगा ताकि अंदर के जो गूदे हैं वो ना निकले, सिर्फ हल्का सा छिलका निकले, क्योंकि इसका छिलका बहुत मोटा नहीं होता है, पतले दले का होता है। तो तुरंत इस तरीके से आप क्रश करते हो ना, निकल जाता है। उसके बाद आप एक बार चिचड़े को फिर से जो है धो लेना, क्योंकि जो हल्के हल्के से इसके छिलके हैं वो चिपके हुए रहेंगे, तो धो लेंगे तो वो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने तीन चिचड़ा लिया हुआ है और बात करें वेट की तो मैंने मार्केट से ढाई सौ ग्राम चिचड़ा मंगाया हुआ था। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। छिलका उतारने के बाद मैंने चिचड़े को धो लिया है और जो एक्स्ट्रा पानी था उसे कपड़े से हम साफ़ करेंगे। उसके बाद हमें चिचड़े को कट करना है, तो आप कई अलग-अलग तरीके से इसे कट कर सकते हैं। मैं इसे जो है छोटे-छोटे गोल-गोल जो है स्लाइस में कट कर लेती हूँ, जिससे कि ये देखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। चिचड़े के अंदर बीज बहुत कम होते हैं, गिनती के दो चार होते हैं और जो बीज रहते हैं ना वो भी हार्ड नहीं होते हैं, सॉफ्ट रहते हैं। तो आप उसे जब कट करोगे ना तो आराम से वो कट हो जाता है और खाने में भी उसका टेस्ट ख़राब नहीं लगता है, अच्छा लगता है। तो देखिए मैंने इस तरीके से कुछ इसे कट किया हुआ है। अक्सर जो है चिचड़े की लोग मसाला चिचड़ा या फिर भरवा चिचड़ा या कलौंजी बनाना ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन आज मैं आपको इसकी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी जो कि बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। एक बार आप बना के किसी को भी खिला देंगे ना, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो सारा चिचड़ा कट करने के बाद इसे मैं एक जो है बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। तो मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और इसे हम हाथ से छिड़काव करते हुए डालेंगे ताकि पूरे चिचड़े में फैल जाए। फिर आप लेना आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, इससे भी हम छिड़काव करते हुए डाल देंगे। साथ में थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड किया है मैंने और इसी के साथ इसमें आप डाल देना एक चम्मच भर के सरसों का तेल। तो मैं यहाँ पर सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच नमक डालना और मिक्स कर लेना। चिचड़े में जो है ना जूस काफ़ी सारा होता है, तो आप नमक डाल करके और फिर वो मिक्स कर देते हैं ना, तो जो भी जूस रहता है वो जल्दी से निकल आता है। तो इसे आप ऐसे ही पाँच मिनट के लिए छोड़ देना। एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखना और उसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करना। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा फिर इसमें हम चिचड़ा डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। अलट पलट करते हुए पका लेंगे। अगर आप चाहें तो चिचड़े को ढक करके पका सकते हैं या फिर आप जो है इसे ऐसे ही खुले में बीच बीच में मिक्स करते हुए पका सकते हैं। तो इसे पकाने में सात आठ मिनट का टाइम लग जाएगा। जैसे ही आप देखें कि क्वांटिटी कम हो गई है, चिचड़ा सॉफ्ट दिखाई देने लगा है, एक टुकड़े को आप प्रेस करके चेक कर लेना, अगर मैश होता है तब आप इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेना। तो हमने जो तेल इस्तेमाल किया हुआ था, यानी कि ऑयल इस्तेमाल किया था, वो काफ़ी सारा कढ़ाई में बचा हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। अब हम इसी कढ़ाई में ग्रेवी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच फिर से ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। साथ में हम ऐड कर देंगे इसमें दो सूखी लाल मिर्ची। इसी के साथ इसमें आप ऐड करिएगा दो तीन टुकड़ा तेज़पत्ता। बारीक चॉप की हुई प्याज ऐड किया है मैंने और मिक्स करते हुए एक डेढ़ मिनट तक पकाएँगे। जैसे ही आप देखें कि प्याज हल्की सी सॉफ्ट होती हुई दिखाई दे रही है, फिर इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आधा चम्मच पेस्ट ऐड करना आप और इसे मिक्स करते हुए कुछ सेकंड तक फिर से पका लेना। जैसे ही पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाता है, खुशबू आने लगेगी, फिर आप इसमें डालना पानी। तो गैस का फ्लेम लो रखना ताकि आप ऑयल में पानी डालें तो ऑयल के छींटे आपके ऊपर ना आए। तो यहाँ पर मैंने तीन चार चम्मच पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। उसके बाद आप इसमें डाल देना एक तिहाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया हुआ है मैंने। एक चौथाई चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है मैंने और इसी के साथ आधा चम्मच यहाँ पर मैंने साहूजी गरम मसाला ऐड किया है। आप अपना फेवरेट कोई भी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाले को मिक्स करते हुए फिर से हमें तीन चार मिनट तक पकाना है। जैसे जैसे मसाला पकेगा आप देखेंगे कि पानी जो हमने डाला था वो निकल जाएगा और ऑयल अलग अलग दिखाई देने लगेगा। फिर आप इसमें ऐड करना टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर को ग्राइंड करके पेस्ट तैयार किया हुआ था। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, टमाटर का साइज़ बड़ा छोटा जैसा रहेगा उस हिसाब से। तो मिक्स करते हुए मैंने देखी यहाँ पर फिर से जो है चार पाँच मिनट तक पकाया हुआ है। सारा जूस निकल गया है, ऑयल अलग अलग दिखाई देने लगा है। अब इसमें आप स्वादानुसार नमक ऐड करना, बारीक कटी हुई हरी धनिया डालना। अगर घर पे धनिया अवेलेबल नहीं है तो कस्तूरी मेथी आप डाल सकते हो। फिर इसमें चिचड़ा डालना और मिक्स कर देना। तो मिक्स करते हुए दो मिनट तक अच्छे से पकाना। उसके बाद आप इसे ढक करके जो है दो तीन मिनट के लिए छोड़ देना। जब आप ढक देते हो तो जो भी एक्स्ट्रा चिचड़े के अंदर जूस होता है वो निकलता है और मसाले के साथ चिचड़ा पकता है तो बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। तो देखिए इसे मैंने ढक करके छोड़ा हुआ था। थोड़ी देर के बाद मैंने कैप निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि ऑयल जो है वो काफ़ी नीचे दिखाई दे रहा है और बहुत ही बढ़िया ये मसालेदार चिचड़े की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। इस सब्ज़ी को आप दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, टिफ़िन में देना है तो आप आराम से दे सकते हैं और इसे रोटी के साथ आप खाते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। उम्मीद करती हूँ कि चिचड़े की सब्ज़ी बनाने का मेरा ये तरीका आप लोगों को पसंद आएगा। घर पे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, बड़े से लेकर छोटे तक सभी को ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी में। Bye guys.